नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूँ आपके साथ शेलेंद्र पांडे आज हम बात करेंगे नव दुर्गा के पाँचवे स्वरूप के बारे में और नव दुर्गा का पाँचवे स्वरूप है सकंद माता का इनकी महिमा क्या है इनका पूजा विधान क्या है और इनसे किस तरह के विशेश वरदान प्राप्त होते हैं आज इस विशेपर बात करेंगे देखिए आपको बताया कि नव दुरगा का पांचवा स्वरूप है सकंद माता का कौन है सकंद माता और इनकी महिमा क्या है सबसे पहले ये जानते है देखिए नवदुर्गा का पाँचवा स्वरूप सकंद माता का माना जाता है कार्तिकेय यानि सकंद की माता होने की वज़े से इनको सकंद माता कहा जाता है ये माता चार भुजाधारी है और कमल के पुश्प पर बैठती है इसी लिए इनको पदमासना देवी भी कहा जाता है इनकी गोद में कार्तिकेय यानी सकंद भी बैठे हुए है तो जब आप सकंद माता की पूजा करते हैं तो साथ में कार्तिकेय की यानी सकंद की पूजा अपने आप हो जाती है देखिए सकंद माता की पूजा से संतान की प्राप्ती सरलता के साथ यानी आसानी के साथ हो सकती है इसके अलामा अगर संतान की तरफ से आपको कोई कश्ट है तो उसका भी अन्त हो सकता है सकंद माता की पूजा में पीले फूल अरपित करने चाहिए और सकंद माता को पीली चीजों का भोग लगाना चाहिए अगर पीले वस्त्र धारन करके सकंद माता की पूजा की जाए तो पूजा के परिणाम बहुत शुब होंगे इसके बाद आपकी जो भी प्राथना है पूजा के बाद वो आप करिएगा संतान संबंधी जो प्राथना है संतान प्राप्ती की या संतान की समस्या के निवारन की वो प्राथना भी आप पूजा के बाद कर सकते हैं देखिए जोतिश में संतान का कारक मानते हैं ब्रिहस्पती को इसलिए जब आप स्कंद माता की पूजा करते हैं तो ब्रिहस्पती का संतान वाला हिस्सा मजबूत हो जाता है तो सकंद माता की पूजा किस तरह से करें कि ब्रिहस्पती मजबूत हो वो भी जान लेते हैं पीले वस्त्र धारण करके सकंद माता के सामने बैठियेगा इसके बाद ब्रिहस्पती के मंत्र का जब करियेगा ब्रिहस्पती का मंत्र है ओम ग्रांग ग्रींग ग्रौंग सह गुरुवे नमहा इस मंत्र का जब करियेगा माता से ब्रिहस्पती ग्रह को मजबूत करने की प्राथना करियेगा अगर आप माता के समक्ष बैठ करके ब्रिहस्पती के मंत्र का जब करते हैं तो ब्रिहस्पती का जो संतान वाला पाल्ट है, जो संतान वाला हिस्सा है, वो हिस्सा मजबूत होगा, आपका ब्रिहस्पती प्रबल होगा और संतान संबंधी जो कृपा है, वो कृपा प्राप्त होगी